भूगोल, क्लास ट्वेल्थ, इलेवेंथ चैप्टर, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। प्रथम क्वेश्चन एमसीक्यू का, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का एक प्रमुख व्यापारिक भागीदार नहीं है? किसके साथ व्यापार का प्रमुख भागीदार देश नहीं है? तो दक्षिण अफ्रीका, यूएसए, यूएई और चीन। हम जानते हैं कि दक्षिण अफ्रीका के साथ भारत का व्यापारिक भागीदार नहीं है और ट्रेड में, निर्यात में, व्यापारिक भागीदारी में सबसे प्रथम स्थान पर है साझेदारी में यूएसए, उसके बाद चीन, उसके बाद तीसरे स्थान पर यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। प्रश्न दूसरा, डायमंड हार्बर बंदरगाह किस नदी पर स्थित है? पहला महानंदा, दूसरा हुगली, दामोदर, सोनभद्र। डायमंड हार्बर नदी जो है यह पश्चिम बंगाल में डायमंड हार्बर स्थित है, जो हुगली नदी के किनारे स्थित है। तीसरा, वाडिनार में अपतटीय टर्मिनल किसका है? पहला मार्मागोआ, हल्दिया, कांडला, कोची। इसका सही उत्तर होगा कांडला। कांडला कहाँ है? कांडला जो है यह इसका सही उत्तर है। तो कांडला आप जानते हैं, वाडिनार कहाँ पर है? ये दोनों स्थित है गुजरात में। उसका चौथा क्वेश्चन, सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? पारादीप, विशाखापट्टनम, जवाहरलाल नेहरू, तूतीकोरन। तो इसका सही उत्तर है विशाखापट्टनम सबसे गहरी बंदरगाह है। पारादीप विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में स्थित है। पारादीप जो है वह उड़ीसा में स्थित है। जवाहरलाल नेहरू यह मुंबई के पास स्थित है महाराष्ट्र में। तूतीकोरन जो है वह चेन्नई में स्थित है। इसका सही उत्तर विशाखापट्टनम। सिल्ट संचयन, सिल्ट संचयन की सबसे बड़ी समस्या कहाँ पर है? किस बंदरगाह में? मार्मागांव, कांडला, हल्दिया, कोलकाता। तो इसका सही उत्तर है कोलकाता, जो पश्चिम बंगाल में स्थित है। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि देश के पूर्वी भाग में जो नदियाँ हैं वहाँ पर ज्वार वह डेल्टा का निर्माण करती है और पश्चिम में जो है वह ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। इसीलिए यहाँ पर सिल्ट संचयन की अत्यधिक समस्या कोलकाता में है। तो कोलकाता। अगला छठा प्रश्न, अरब सागर की रानी किस बंदरगाह को कहा जाता है? मार्मागांव, कांडला, कोची, हल्दिया। कोची केरल में स्थित है, इसे अरब सागर की रानी के नाम से जाना जाता है। हल्दिया पश्चिम बंगाल में स्थित है और कांडला जो है वह गुजरात में स्थित है, कोची केरल में स्थित है, मार्मागांव जो है वह कर्नाटक में स्थित है। अब सातवां प्रश्न, कृत्रिम बंदरगाह किसे कहा जाता है? कांडला को, कोची को, चेन्नई को और हल्दिया को। तो इसका सही उत्तर होगा चेन्नई। तमिलनाडु में दो बंदरगाह है, एक चेन्नई में चेन्नई में दो बंदरगाह है तमिलनाडु में स्थित, एक तूतीकोरन और एक चेन्नई। चेन्नई अर्थात एन्नोर के नाम से। ये दोनों बंदरगाह जो है वह कृत्रिम बंदरगाह है और इसे सबसे बड़ी बंदरगाह कृत्रिम बंदरगाह चेन्नई में स्थित एन्नोर बंदरगाह है। अब आठवां प्रश्न, व्यापार के कारण भारत का संतुलन नकारात्मक है। व्यापार के कारण भारत का संतुलन नकारात्मक है। सरकार की उदार नीति, अत्यधिक कच्चे तेल की कीमत, जनसंख्या, उपरोक्त सभी। व्यापार के कारण भारत का संतुलन नकारात्मक है। इसका सही उत्तर होगा उपरोक्त सभी। सरकार की उदारवादी नीति, अत्यधिक कच्चे तेल की कीमत और जनसंख्या के, ये उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भारत निर्यात की वस्तु नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा भारत निर्यात की वस्तु नहीं है? कागज, बोर्ड और अखबार, कृषि और कृषि और संबद्ध उत्पाद, अयस्क खनिज, निर्मित माल। इसका सही उत्तर होगा निर्मित माल। अंतिम प्रश्न, पोर्ट ऑफ एस्चुरी बंदरगाह मुहाने पर स्थित है। पोर्ट ऑफ एस्चुरी अर्थात ज्वार नदमुख। तो ज्वार नदमुख हम लोग जानते हैं कि ये पश्चिमी किनारे पर बनता है। मार्मागांव कहाँ पर स्थित है? मर, इसका मार्मागांव, कांडला, हल्दिया, कोची। तो मार्मागांव इसका सही उत्तर है जो कर्नाटक में स्थित है। तो उसे पोर्ट ऑफ एस्चुरी बंदरगाह मुहाने पर स्थित है।